Hey Guys कैसे है आप लोग आजके lesson बहुत जाधा important और wineStrauma को आजके lesson बहुत ज़्यादा important होनेवाला है फ करने वाला है वहां हम लोग बहुत जाधा Major-7 chord के बारे में और Major-7 chord आप लोग cuts की बहुत जयादा importance रक्धिया जब हम लोग बात करते om chord progressions के इस से related बहुत सारे songs बनते हैं और अगर आप लोग खुछ से कोई song बनाते हैं कुछ चीज इंप्रोवाइस करते हैं उसमा अगर आप लोग major 7 chord को add करते हैं तो आपके song एक अलग level तो पहुंच जाते हैं तो अगर आप लोग चाहते हैं सब करना तो इस lesson में बने रही है क्योंकि मैं आप लोग लिए ऐसी theoretical और informative videos regular basis पर लाते रहता हूं और ऐसी theoretical और informative videos आप लोगो दूसरी channels में नहीं मिलीगी Hindi में तो अगर आप लोग चाहते हैं सब सीखना तो आप लोग इस चाहते हैं सब सीखना तो आप लोग इस चाहते हैं प्लस मेरा एक foundational course है जो आप लोग लोग उसको जॉइन नहीं चाहते हैं तो आप लोग सब्सक्राइब पढ़ने की जाइन में जॉइन बर मिल जाएगा 199 का पर मंद कोर्स और आप लोग बिल्कुल वर्थ है अगर आप लोग को दिखना है वहाप प्लेलिस में जाए पेड मेंबर्स वीडियो में जाए कि इससे पहले माँ आप लोग को थेयोटिकली बताना चाहूंगा अगर आप लोग को किसी भी चीज के बारे में नॉलेज इ worms फार फार शी सेवन और वापapers जो नौť उसलते है इंन में से जभ हम लोग 1st note, 3rd note और 5th note एक साथ play करते हैं अलेगलग strings में तो हमारा measure chord बनता है चीक है आप सभी को ये बात पता होगी बट अगर हम लोग इसी में 1 note add कर दें 1st, 3rd, 5th के साथ अगर हम लोग एक note add कर दें जो की 7th note है यह अगर हम लोग इसी chord में add कर दें इसी major chord में अगर add कर दें तो हमारा measure 7th chord आजाते है यह आप लोग का relation है measure और measure 7th में कि measure में आप लोग के 3 notes होते हैं 1st note, 3rd note और 5th note और यहाँ पर आप लोग के 4 notes होते हैं 1st note, 3rd note, 5th note तीनों सेम होते हैं और एक extra note होता है जो कि उता है 7th note, तो इस 7th note को पस हमें add करने हैं, हमारा जो major 7th chord है, वो मिल जाएगा, तो as an example में आप लोगो C major chord में करके दिखाते हैं, कैसे ये काम करना होता है, तो सबसे simple तरीका होता है, 7th note को ढूड़ने का, और इसे add करने का वो ये होता है, कि आप लोगों का जो octave note है, एक तो होता root note जो कि सबसे उपर होता है, जो कि base note होता है, जिसमें base note भी कहते हैं, तो ये जो root note होता है, इसे दम change नहीं कर सकते हैं, बिकॉस ये जो root note है, ये ही बताता है कि ये chord कौन सी बज़ रही है, ये C है, इसलिए C chord है, ठीके तो हम इसे change नहीं कर सकते हैं, बट इसके बाद अगर हम लोगो कहीं और पर C मिल ला है, जो कि इसके बाद हमें octave में मिलेगा, सारे गामा पधनी सा, बस हमें इस सा को नी करते हैं, तो आप देते हैं नी और सा में 7th और 8th note में बस एक fret का gap है, तो अगर हम लोग जो octave उसे back कर देते हैं chord में chord shapes जो हम लोग प्ले करते हैं, तो हम लोगों को हमारा 7th chord मिल जागा, तो जैसे C में ज़र chord है, इसमें हमारा 8th note है वह ये है, और अगर हमें इस 8th note को एक fret पीछे करना हो, जैसे कि ये खुद 1st fret में है, तो अगर हमें इसका एक note पीछे करना हो, तो हम इसको openly play कर सकते हैं, तो अगर हम लोग chord में भी इसे openly play करें, तो जब हम इस chord को play करेंगे, तो ये हमारी 7th chord बन जाएगी, तो ये chord है, आप लोग की C7th chord, तो hope करता हूँ, आप लोग को ये example समझना है होगा, अब हम लोग जो shapes हैं, आज के करने वाले हो, सारी mobile shapes होंगे, और 5 shapes बताऊंगा आप लोग को, 5 shapes जो होंगे, वो सारे chords बजा सकते हैं, तो 5 chords से, आप लोग सारे chords, जो आप लोग के सारे shapes हैं, वो 5 बार बजा सकते हैं, तो आप लोग अलग लग जगे, same 7th chord भी बजा सकते हैं, तो सबसे पहला जो shape होगा, C shape, जिसके बारे में अभी मैंने example दिया, तो इसको आराम से आप लोग क्या करना है, आप लोग को, आप लोग को जिसका octave note है, जो 8th note आ रहा है, octave note, इस note को आप लोग को बाश 7th करते हैं, और आप लोग का जो chord है, वो 7th बन जागा, इसको आप लोग C 7th कहेंगे, और ये chord जो है, ये movable chord है, मतलब आप लोग इसे move कर सकते हैं, और और बागी chords के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो इसको move करने के लिए, आप लोग को क्या करना होता है, कभी भी अगर आप लोग को chords को move करना है, तो आप लोग क्या करते हैं, basically आप लोग chords इन 3 finger से play करते हैं, बट अगर आप लोग को chord move करना है, नीचे की तीन स्ट्रिंग्स में, ऐसा क्यों कि हमने, विकार जब हम लोग फर्स शेप में थे, तो यह तीन स्ट्रिंग्स ओपन थी, पर जैसे हम एक आगे आते हैं, तो यह दोनों नोट्स तो आगे आगे, जिनको हमने फ्रेट कर रखा है, बट जो यह वाला नोट था, यह इनको आगे लाने के लिए, हम लोग यहाँ पर फ्रेट करना पड़ता है, तो यह आप लोग को नेक्स नोट बंजागा, जो कि है C शार्फ सेवन कॉर्ट, मेजर सेवन कॉर्ट, तो आप लोग देख सकते हैं, कैसे आप लोग को प्ले करना, और जस्टिफाइ कौन सा कॉर् तो अगर यह नोट यहाँ पर आजाता है, जो कि E नोट है, और हम लोग इस शेवन को यहाँ पर प्ले करते हैं, तो E मेजर सेवन्थ नोट यह हो गया, ठीक है, तो ऐसे करके आप लोग सारे कॉर्ट प्ले कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर आपने सबस्वेले C प्ले करा, फिर आपने C शाफ प्ले करा, C शाफ, मेजर सेवन्थ फिर D, मेजर सेवन्थ फिर D शाफ, मेजर सेवन्थ फिर E, मेजर सेवन्थ फिर E शाफ, मेजर सेवन्थ फिर E शाफ, मेजर सेवन F, F शाफ, G, D शाफ, और ऐसे करके आप लोग सारे कॉर्ट प्ले कर सकते हैं, इस वाली के ज़र, यह chord है अब इस में जो रूट-णोड होता है वो यह णोट होता है ओपन श्रिंग तो इसके साथ नहीं करते हैं आम लोगो पता है यह जो याला note है बीचो बीच में, जो 3rd string में आ रहा है, इसको हमें अगर एक back कर देते हैं, तो हम लोग का chord हो वह 7th बन जाएगा, तो अभी हम लोग का जो shape हो कुछ ऐसा है, इसको अगर हमें पीछे करना तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग pinky हटाएंगे, इसकी जगा हम सकते हैं, और आप लोग को पता है, शिफ्ट करने का जो तरीका वो क्या है, इन 3-0 fingers की जिए हम लोग इन 3-0 fingers से वह shape बनाएंगे, इन 3-0 fingers से हमने shape बनाए, इसे आगे shift किया, और बाकी हमने fret कर दिया, अब इसमाँ आप लोग को यहाला note नोट पका प्रेस करना है, बिकॉ हमने A से एक आके बढ़ें, तो A sharp हो गया, आप लोग को musical alphabets के बारे में पता होगा, ठीक है, नहीं पता तो please मेरे theory lessons पर visit करिए, यह A sharp 7 हो गया, फिर ही आप लोग का A sharp major 7, फिर ही हो गया B major 7, फिर C major 7, ऐसे C sharp, D, D sharp, E, F, और इससे भी आप लोग सारी play कर सकते हैं, तो हमने दो जगे, C major 7 play करना भी सीख लिया, और A sharp, मतलब जो A major 7 था वो भी play करना सीख लिया, तो ऐसे अभी तीन और shapes आने वाले हैं, जिनके help से आप लोग और भी सारे shapes हो प्ले कर पाएंगे, तो जो shapes में आप लोग को पता रहे हैं, सारे movable हैं, और यह single single आप लोग के सार आप लोग को देखके, बाके आप लोग को हर A chord के 5-5 shapes में लें, तो दो shapes में आप लोग को बता दिये, अब बात कर लेते तीसरे shape की, जो है E shape, अब यह हलका सा दिमाग लगाना है, यह हलका सा मुश्किल तो नहीं गएंगे, बर इसमा आप लोग को focus करना पड़ेगा, तो जो note है, इस वाले note को बस हमें एक back कर देना, यहाँ पर, तो हम लोग यह जाले note हो गए, एर्ट के जिगा, 7th बन जाएगा, तो यह note हमारे chord में आता है, हाँ बिलकुल आता है, तो यह वाला note जो बीचो बीच में, इसको हमें एक back कर देना है, तो इसको back करने के लिए हम ल पाकी पूरा shape वैसा ही है, तो यह shape बना आप लोग का E major 7th का, अब इस E major 7th के, अगर हम लोग shift करना चाहते हैं आगे, तो हम लोग पहले से इन तीनु फिंगर से play करें, बहुत बढ़ी है, हम लोग इसको आगे को shift करेंगे, चीके, जैसे आप लोग इसे ऐसे भी play कर सकते ह यहाँ पर रका, यहाँ पर रका, ठीके, ऐसे करा और पीछे से बाल लग जाएगा, और justify कौन से करेंगा कि कौन सा chord player है, यह वाला note, तो इसी को आप लोग shift करेंगे, मेरा हलका सब जो G string है वाल किसी buzzing कर रही है, तो ठीके, उसको ignore मालना, पता नहीं क्यों कर रही है, I don't know, तो यह आप लोग का, अगर आप लोग इस chord को देखें, और यहाँ पर जो note लगा, यह F sharp है, तो F sharp 7 हो गई, फिर ऐसे G sharp 7 हो गई, और ऐसे करके, आप लोग इससे भी सारे chords बजा सकते है, बट यह वाला जो shape है, हलका सा unusual है, आप लोग देखें, तो एक दम याला shape बनेगा झाकर सकते हैं, इस के जगे अपलोग क्या play कर सकते हैं, वह ये है कि आपっひोग क्या करते हैं, आप लोग अपनी index finger, जैसे हम लोग A कले प्ले करते हैं, जो 7th chord होता, जैसकी आप लोग जो shape बना था, वो ऐसा बना था, और मूले stir shift करा, तो ऐना A मैं ऐसे आ आगया, इसको और हम नॉर्मली ऐसे प्लेगा रहें बट अकर जो मेरा वे है वो यह है कि मैं क्या करता हूं मैं इंडेक्स फिंगर को यहां पर ऐसे रखा इसे इसकी निचल लिश्टिंग को म्यूट कर दिया ठीक है जिससे हमारे को हमारी पिंकी यहां पर ना रखनी पड़े ठीक है उस वाले नोट को तो म्यूट कर दिया इंडेक्स से और बाकि हम लोग ने यहां पर यह दो नोट्स प्ले करें और इसी के नीचे जो हमारा सेकंड इस्टिंग है इसमें हम लोग यह वाली जो अपनी मिडल फिंगर है यह रख देते हैं और नीचे का जो नोट होता है यह भी म्यूट हो जाता है तो दो नोट म्यूट है एक यालर नोट म्यूट है और बाकि चारू नोट प्ले हो रहे हैं तो यह हो कि आप लोग ज्यादा बहतर शेप और इसको आप होगा समझें यह रहा हलका सभी यहाँ पर हलकी सी कन्फिजन हो रही है अगर मेरे बताते हैं तो चार्ट में ध्यान से देखिए मैं क्या प्ले कर रहा हूँ अब बात के लिए अपने फोर्थ शेप की तो अभी तक जो मैंने आप लोगो तीनों शेप बता है उनसे आप सार वहार इस तो इस ओपन स्ट्रिंग को तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते हम लोग इसका ओक्ति धूनेंगे जो की यहां पर आता है ठीक है तो अगर हम लोग प्ले करें है सारे गमा पधा और जैसे कि यह जो सा आया इसको हमें बस नी करना है तो पहले शेप आपने ऐसे होता थ है तो यह 4 दो बच गए आप लोग दी 7th हो घए अब इस शेप को आगे आप लोगग सिफ्ट कर सकते हैं बट इस शेप को शिफ्ट करने के लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा पहले आप लोग इन 3 फिंगर से शेफ को जाएंगे इस आगे शेप करेंगे और यह वाल E7, E7th हो गया फिर F7th हो गया, फिर F7th मेजर G, मेजर G, मेजर M, यह चलते रहेगा जब तक आप लोगे फ्रेट से ठीक है, तो यह हो का आप लोगे आप लोगे चौताओ शेप तो चार्ट शेप बताएं, एक C शेप था ठीक है, फिर आप लोगे आप लोगे कर दो ये चारो शेफ हम ने कर लिए अब एक लास्ट decreased इस शेप को मैं कोई नेम नहीं देना चाहूँँगा वैसे ये याले f वाले शेप से निकलता थैं यह है पर्लोग का लोगट करते हैं चाहें चाहिए अ छिक को लेता है। सिमेटरीकल कोर्ड एक टेकिसे यह अप लोगशा कॉंसे फ्रेड में यह फिफ्त में तो यह फोर्त में यह 3rd में, यह 2nd में और यह होगा आप लोग का G7 अगर आप लोग इसी को shift करके A में लेके जाते हैं आप लोग का A का याला note है आप लोग का 7th में यह 6th में, 5th में, 4th में ठीक है, frets की बात करो एक-एक frets पीछे होते हैं, एक-एक string नीचे जाते हैं तो यह हो कि आप लोग का A7 ऐसे आप लोग B7 पिले कर सकते हैं ऐसे आप लोग C7 पिले कर सकते हैं ठीक है, तो यह है आप लोग का last shape जो की बहुत ही simple है और बहुत ही जाता used है तो इसमें 4 जो notes होते हैं एक दूशे के बिल्कुल अरीब करीब होते हैं इसको basically लोग close position बोलते हैं अगर आप लोग ने मेरी guitar music theory देखी है वाली वीडियो देखे हैं उसके बाद अगर आप लोग याली वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग को पता हो अगमे क्या बात कर रहा हूँ कि हम लोग को low A major 7 चीए तो आप लोग ये वाला play करेंगे अगर वो बुले का आप लोग उनको high major 7 चीए तो आप लोग ये वाला play नहीं करेंगे फिर आप लोग यहां से ये वाला play कर सकते हैं यहां दुनों A major 7 थी थी अगर आप लोग आवाज सुने या फिर ये, दोनों सेम है, बस इसमे कुछ low notes लगें, इसमे कुछ high notes लगें, तो ये आप लोगो पता होने चीए कि कब किसको use करना है, अगर ये और high करना है आप लोगो तो आप और दूसरे shapes लगेंगे, जैसे आप लोग E वाला shape लगा सकते हैं, यहाँ पर ऐसे करके, ये तो आप लोगो देख सकते हैं, अगर ज़्यादे high चीए तो आप लोग भी use कर सकते हैं, तो ये आप लोगो पता होने चीए कि same code को आप लोग लगे जगें कैसे बजाते हैं, तो यही था आज के lesson, hope करता हूँ, आप लोगो पसंद आया होगा, हलका सा long lesson था, बट जो theory थी यह आप लोगों की जिन्दी की भर काम आईगी, और जो मैंने आप लोगो shapes बता हैं, यह आप लोग move कर सकते हैं, और भी कुछ shapes होते हैं, जो आप लोगो खुद से बना सकते हैं, बट वो difficult होते हैं, इसलिए मैं आप लोगो यहाँ पर बताएं नहीं, बट यह 5 आप लोग अच्छा लगएगा अगर मुझे आप लिव्यूस दोगे, तो यहीं पर lesson खत्म होता है, अगर अगला वीडियो आच्छी का होगा, minor वाला और dominant वाला तो वह दोनों इन दोनों boxes में पड़े होंगे, और चैनल को subscribe आने कि लाप इस circle में क्लिक मार सकते हैं, मैं आप लोगो स